साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी है कहानी भगवान के एक अनोखे भक्त की। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। आज से लगभग कई वर्ष पूर्व दिल्ली में परमेष्ठी नाम का एक काले रंग का कुबड़ा दर्जी रहता था। शरीर से कुरूप होने पर भी वो हृदय से भगवान का भक्त था। शूद्र होने पर भी जितेंद्रिय था, दरिद्र होने पर भी उदार था, श्रमजीवी होने पर भी आनंद जीवी था। परमेष्ठी की पत्नी का नाम था विमला। वो महिला धर्मपरायण और पति की इच्छा के अनुसार चलने वाली महिला थी। उनका एक बेटा और दो बेटियां थी। संतानों में भी माता पिता के गुण पूरी तरह मौजूद थे। वो तीनों बच्चे भी वे नरम और आज्ञाकारी थे। परमेष्ठी का पारिवारिक जीवन सुख शांति से बीत रहा था। अब यद्यपि परमेष्ठी को सब संसारिक सुख प्राप्त थे, फिर भी उसका मन इन भोगों में जरा भी आसक्त नहीं था। परमेष्ठी को पत्नी और अपने बच्चों का कोई मोह नहीं था। भगवान, भगवान के भक्त और भगवान के नाम में उसकी अपार प्रीति थी। कपड़े सीते सीते वो दर्जी नाम जप किया करता था। कभी कभी तो भगवान का स्मरण करते हुए वो मूर्ति की भांति हाथ में कपड़ा और सुई लिए बैठा ही रह जाता था। समय मिलते ही वो कीर्तन करने लगता था। उस समय उसके नेत्रों से आंसू बहने लगते थे, उसका कंठ भर जाता था, शरीर सात्विक भावों से परिपूर्ण हो जाता था। लोग उस भगवत भक्त की प्रशंसा करते और उसका आदर करते थे। भक्त होने के साथ परमेष्ठी अपने काम में भी पूरा निपुण था। सिलाई के बारीक काम के लिए उसकी ख्याति थी। बड़े बड़े अमीर नवाब आदि अपने वस्त्र उसी से ही सिलवाते थे। वहां के बादशाह को भी उसी के द्वारा सिले हुए वस्त्र पसंद आते थे। एक बार बादशाह के सिंहासन के नीचे दो बढ़िया गलीचे उनके पैर रखने के लिए बिछाए गए। बादशाह को वो गलीचे पसंद नहीं आए। उन्होंने दो तकिए बनवाने का विचार किया। बहुमूल्य मखमल मंगवाकर उस पर सोने की तारों के सहारे हीरे माणिक और मोती जड़वाए गए। जड़ाऊ काम बादशाह को पसंद आया। परमेष्ठी को बुलवाकर बादशाह ने वो कपड़ा उन्हें दिया और उस कपड़े के दो तकिए बनाने का आदेश दिया। परमेष्ठी की सच्चाई और कारीगरी पर बादशाह को पूरा विश्वास था। परमेष्ठी वो रतन जड़ित वस्त्र लेकर घर आ गया। घर आकर परमेष्ठी ने उस कपड़े के दो खोल बनाए। दोनों में इत्र से सुगंधित रुई भरी तकियों के ऊपर रत्नों के बने फूल पत्ते जगमग करने लगे। इत्र की सुगंध से घर भर गया। ऐसे तकिए भला दर्जी अपने घर में कैसे रखता? वो उन्हें बादशाह के यहाँ ले जाने को उठ खड़ा हुआ। तकियों को उठाकर हाथ में लेते ही परमेष्ठी ने ध्यान से कपड़े के ऊपर लगे हुए रत्नों की छटा देखी। उसके मन ने कहा, ये कितने सुंदर तकिए हैं। क्या ये किसी सामान्य मनुष्य के योग्य हैं? इसके अधिकारी तो भगवान ही हैं। जैसे जैसे इत्र की सुगंध नाक में पहुंचने लगी, वैसे वैसे ये विचार परमेष्ठी के मन में दृढ़ होने लगा। उसके मन में द्वंद्व चलने लगा कि ये कारीगरी किस काम की जो भगवान की सेवा में ना लगे। परंतु मैं क्या करूं, ये तकिए तो बादशाह के हैं। अब मन के असमंजस ने ऐसा रूप लिया कि परमेष्ठी को पता ही नहीं चला कि वो कहाँ है और वो क्या कर रहा है। अब उस दिन श्री जगन्नाथपुरी में रथ यात्रा का महोत्सव था। परमेष्ठी एक बार श्री जगन्नाथ धाम जाकर रथ यात्रा का महोत्सव देख आया था। आज भावावेश में जैसे रथ यात्रा का वो प्रत्यक्ष दर्शन करने लगा। परमेष्ठी देख रहा था कि श्री जगन्नाथ जी रथ पर विराजमान है। नर नारी रस्सी पकड़कर रथ को खींच रहे हैं, कई पीछे से ठेल रहे हैं, कीर्तन हो रहा है, जय जयकार हो रही है। सेवकगण एक के बाद एक वस्त्र बिछाते जा रहे हैं। श्री जगन्नाथ जी एक वस्त्र से दूसरे पर पधारते हैं। सहसा रथ के कठिन आघात से श्री जगन्नाथ जी के नीचे बिछाया हुआ वस्त्र फट गया। सेवक मंदिर में दूसरा वस्त्र लेने दौड़े, पर उन्हें देर होने लगी। परमेष्ठी से ये दृश्य देखा नहीं गया। उन्होंने शीघ्रता से दोनों तकियों में से एक जगन्नाथ जी को अर्पण कर दिया। भगवान ने उसे स्वीकार कर लिया। परमेष्ठी के आनंद का पार नहीं था। वो आनंद के मारे दोनों हाथ उठाकर नाचने लगा। बहुत भीड़ थी वहां, बड़ी धक्का मुक्की थी। परमेष्ठी उस भीड़ में पीछे रह गया। अब आगे बढ़ पाना उसके लिए संभव नहीं था। उसे भगवान का दर्शन नहीं हो रहा था। सहसा इस स्थिति से परमेष्ठी को ब्रह्म ज्ञान हो गया। परमेष्ठी ने स्वप्न नहीं देखा था। सचमुच रथ यात्रा में श्री जगन्नाथ स्वामी के नीचे का एक वस्त्र फट गया था और पुजारियों ने देखा कि किसी भक्त ने रथ पर एक बहुमूल्य रतन जड़ित तकिया प्रभु को चढ़ा दिया है। यहाँ होश में आकर परमेष्ठी ने देखा कि उसका एक तकिया गायब है। उसे बड़ा आनंद हुआ। अब प्रभु ने तो उस दर्जी के हृदय की बात जानकर एक तकिया स्वीकार कर लिया था। अब उसे किसी का क्या डर।
दर्जी ने सोचा कि बादशाह तो मेरे प्राण ही ले सकता है ना। परमेष्ठी को मौत से कोई डर नहीं था। उसके दयामय प्रभु ने उस पर इतनी कृपा की थी, वो तो आनंद के मारे कीर्तन करता हुआ नाचने लगा। बादशाह के सिपाही उस दर्जी को बुलाने आए। एक तकिया लेकर परमेष्ठी बादशाह के पास पहुंचा। बादशाह तकिए की कारीगरी देखकर बहुत खुश हुआ। फिर बादशाह ने दूसरे तकिए की बात पूछी तो परमेष्ठी ने बिना डरे कह दिया कि उस तकिए को तो मेरे श्री जगन्नाथ स्वामी ने स्वीकार कर लिया है। पहले तो बादशाह ने इसे परिहास समझा। वो बार बार पूछने लगा। जब दर्जी ने यही बात कई बार दोहराई तब बादशाह को क्रोध आ गया। उन्होंने परमेष्ठी को कारागार में डालने का आदेश दे दिया। भक्त परमेष्ठी कैद खाने में बंद कर दिए गए। हथकड़ी बेड़ी से जकड़े परमेष्ठी कारागार की अंधेरी कोठरी में पड़े पड़े प्रभु का स्मरण कर रहे थे। वहां अंधेरे में कब दिन गया, कब रात आ गई, उन्हें पता ही नहीं चला। सहसा उनकी हथकड़ी टूट गई, उनकी बाकी की बेड़ियां भी टूट गई और बंदी गृह की कोठरी का द्वार भी खुल गया। परमेष्ठी के सामने एक अपूर्व ज्योति प्रकट हुई। दूसरे ही पल भगवान ने परमेष्ठी को दर्शन दिए। अब आनंद मगन होकर परमेष्ठी प्रभु के चरणों में गिर गया। प्रभु ने कहा, परमेष्ठी, मेरे भक्त से अधिक बलवान संसार में कोई और दूसरा नहीं है। जब तक मेरे हाथ में मेरा ये चक्र है, किसका साहस है जो मेरे भक्त को कष्ट दे? आओ बेटा, मेरे पास आओ। अब परमेष्ठी तो कृतार्थ हो गया था। प्रभु ने अपने चरणों पर गिरते हुए परमेष्ठी को उठाया और उसके मस्तक पर अपना अभय कर रखा। दूसरी तरफ बादशाह ने स्वप्न में एक बड़ा भयंकर पुरुष देखा। बादशाह को लगा जैसे साक्षात काल अपना कठोर दंड उठाकर उसे पीट रहे हो और गर्जन करते हुए कह रहे हो, तू भक्त परमेष्ठी को कैद करेगा। बादशाह डर के मारे जाग गया। वो थर थर कांप रहा था। अब बादशाह का अंग अंग दर्द कर रहा था। शरीर पर चोट के निशान थे। सवेरा होते ही मंत्रियों से बादशाह ने अपने स्वप्न की बात की। बादशाह सभी को लेकर कैद खाने गया। वहां पहरेदार सोए हुए थे। परमेष्ठी की हथकड़ी और बेड़ियां टूटी हुई थी। उनकी कोठरी खुली थी और उनके शरीर से दिव्य तेज निकल रहा था। परमेष्ठी ध्यान में मगन थे। ध्यान टूटने पर व्याकुल से होकर परमेष्ठी नाम कीर्तन करते हुए रोने लगे। बादशाह को बड़ी हैरानी हुई। बादशाह ने परमेष्ठी से हाथ जोड़कर माफी मांगी। नाना प्रकार के वस्त्र और आभूषणों से सज्जित करके परमेष्ठी को हाथी पर बैठाकर गाजे बाजे के साथ उन्हें शहर ले आया गया। उन्हें बहुत सा धन दिया गया। चारों ओर भगत परमेष्ठी की जय जयकार होने लगी। अब परमेष्ठी जी को ये मान प्रतिष्ठा बिल्कुल नहीं अच्छी लगी। उन्हें इससे बड़ी लज्जा हुई। प्रतिष्ठा से बचने के लिए।
वो अपना शहर छोड़कर दूसरे शहर चले गए और दूसरे शहर में लोगों की दृष्टि से दूर रहकर पूरा जीवन परमेष्ठी ने भगवान के भजन पूजन में व्यतीत कर दिया। साध संगत जी, परमेष्ठी थे भगवान के ऐसे भक्त जिन्होंने अपना सारा जीवन भगवान के नाम कर दिया। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.